आप सभी लोगों को नमस्कार। Physicskagyanvarunsir यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज जो है uptgt practice set जो है मैं थर्ड लाया हूँ और ये जो क्वेश्चन है आपको कराने जा रहे हैं ये इलेक्ट्रिक डायपोल से रिलेटेड क्वेश्चन है और बहुत ही अच्छे क्वेश्चंस हैं और इनको आप प्रैक्टिस करें। तो क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है कि an electric dipole of dipole moment P is placed in a uniform external electric field E, then, then the in a uniform, ठीक है। तो यहाँ कह रहा है कि एक इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट P है जो यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा है। तो वहाँ पर ये कहा जा रहा है कि torque experienced by the dipole is E cross P. B part कह रहा है कि torque is zero if P is perpendicular to E, ये करेक्ट होगा आंसर ऑप्शन। फिर थर्ड ये कह रहा है कि torque is maximum if P is perpendicular to E. D part कह रहा है कि potential of energy is maximum if P is parallel to E. E part है कि potential energy is maximum if P is perpendicular to E. तो जैसे आपने पढ़ा था कि जो हम इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट में, ठीक है, तो वहाँ पर जो इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट जो आपका P होता है, तो वहाँ पर यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में आपका इलेक्ट्रिक डायपोल में रखा हुआ है, तो वहाँ पर जब टॉर्क होता है, टॉर्क को जब आपने आपने फार्मूला पढ़ा होगा tau is equal to P E sine theta, तो वहाँ पर P और E, मतलब P और E कैसे हैं, एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं। और अगर tau is equal to P sine theta बात हो रही है, अगर वहाँ पर P और E के बीच का जो एंगल होगा 90 होगा, यानी वहाँ पर टाउ जो होगा मैक्सिमम होगा, यानी टाउ मैक्सिमम होगा, P is perpendicular किसके होगा, E के। तो यहाँ पर जो आपका आंसर जो राइट होगा वो आपका सी पॉइंट है, यानी आंसर सी इज राइट। तो अब जो है हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि an electric dipole placed in a non uniform electric field experience. अब उन्होंने ये कहा है कि अगर नॉन यूनिफॉर्म कैसा है कि नॉन यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है तो एक्सपीरियंसेस। वैसे तो हम लोग यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड ही पढ़ते हैं, लेकिन बात यहाँ पर नॉन यूनिफॉर्म की हो रही, तो वहाँ पर उन्होंने कहा है क्या both torque and net force. तो क्या कह रहे हैं कि, कि जो क्या दोनों हो सकते हैं नॉन इलेक्ट्रिक फील्ड में, टॉर्क भी लगेगा फोर्स भी लगेगा। से इसके बाद जो बी पार्ट कह रहा है कि only a force but no torque, यानी केवल फोर्स होगा लेकिन टॉर्क नहीं होगा। कहा कि ओनली ए टॉर्क मतलब टॉर्क होगा लेकिन नो नेट फोर्स नहीं होगा। फिर कह रहे हैं कि no torque and no net force. तो यहाँ पर बात हो रही है क्या यहाँ पर फोर्स होगा, नेट फोर्स होगा यहाँ पर, क्या नेट फोर्स यहाँ पर जीरो होगा? यहाँ पर क्या आपका आंसर होगा, यहाँ पर आंसर क्या होगा आपका? तो यहाँ पर अगर नॉन यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड हो, वैसे जब यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड होता है तो वहाँ पर आपका जो टॉर्क तो होता है लेकिन जो नेट फोर्स होता है वो आपका जीरो होता है। लेकिन अगर नॉन यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है तो वहाँ पर टॉर्क भी होगा और नेट फोर्स भी होगा। तो यहाँ पर आंसर इज राइट कौन सा है, यानी A option is right. Question number third की बात होती है, ये कह रहे हैं कि an electric dipole of moment P is placed, an electric dipole moment P is placed in a electric field of intensity E. The dipole acquires a position such that the axis of the dipole makes an angle theta with the direction of field, with the direction of field. अब यहाँ से हम बात करते हैं कि assuming, assuming that the potential energy of dipole to be zero when theta is 90, the torque and the potential, ठीक, the dipole will be respectively. तो यहाँ से हम लोग बात कर रहे हैं कि अगर हमें थीटा जो है कितना दिया गया है, जीरो डिग्री दिया गया क्वेश्चन है, तो यहाँ पर आपका टॉर्क क्या होगा, यहाँ पर बात हो रही है कि टॉर्क क्या होगा। तो टॉर्क जो है कह रहा है ना कि P placed in electric field E, the dipole acquires the position axis of dipole and angle theta with the direction of field. ठीक है, जब आप पोटेंशियल एनर्जी की बात हो रही है तो डायपोल टू बी जीरो और theta is 90, torque and potential, potential dipole moment. तो यहाँ पर पोटेंशियल एनर्जी पूछ रहा है और आपसे टॉर्क की बात हो रही है। तो यहाँ पर जो पोटेंशियल एनर्जी यानी टॉर्क होगा, जो टॉर्क है, जैसे मान लीजिए हमने सपोज that इस तरह से लिया, परपेंडिकुलर यानी ये हमारा ई हो गया, ठीक। और इस तरह से ये हमारा क्या हो गया, चार्ज। चार्ज हमने इसको प्लस क्यू ले लिया और इसे हमने माइनस क्यू ले लिया, ठीक। ये एंगल क्या है, ये थीटा एंगल है। अगर यहाँ पर हम लोग बात करते हैं टॉर्क की, तो टॉर्क जो होगा एंगल थीटा के लिए पी ई साइन थीटा। तो यहाँ पर टॉर्क क्या हो गया, पी ई साइन थीटा। अब हमें यहाँ पर ज्ञात क्या करना है, पोटेंशियल एनर्जी। तो potential energy U is equal to minus integration tau d theta, tau d theta, ठीक है। तो यहाँ से जब इंटीग्रेशन करेंगे थीटा वन और थीटा टू, तो यहाँ से टाउ की वैल्यू रखेंगे तो पी ई साइन थीटा और क्या हो जाएगा डी थीटा। जब हम यहाँ पर इंटीग्रेशन करेंगे साइन थीटा, तो यहाँ पर पहले तो ये माइनस का साइन लगा हुआ तो माइनस, और तो यहाँ पर जो इंटीग्रेशन होता है कॉस, साइन थीटा का क्या होता है बेटा, इंटीग्रेशन कॉस थीटा होता है। तो कॉस थीटा, कॉस यानी पी ई तो कॉमन हो गया आपका, P E bracket cos theta. तो यहाँ कॉस थीटा है, तो कॉस थीटा जो है यहाँ पर क्या हो जाएगी, लिमिट लगाएंगे तो लिमिट हमारी क्या है, theta one minus theta two, ठीक है। तो यहाँ पर लिमिट और, अ, लिमिट क्या हो जाएगी, ये लिमिट लगाएंगे तो यहाँ से क्या हो जाएगा, u is equal to, ठीक है, P E cos theta one minus cos theta two. तो यहाँ से u is equal to क्या हो गया, minus P E cos ninety minus cos theta. तो यहाँ से हमें क्या मिलेगा, u is equal to minus P E sine theta. तो यहाँ से हमें क्या मिलेगा, u is equal to P E minus P E sine theta. तो यहाँ पर ये ऑप्शन आपका सही है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि an electric dipole is placed, an electric dipole is Placed in an uniform electric field with the dipole axis, with the dipole axis making an angle theta. With the direction of electric field, the rotation of dipole for stable, dipole for the stable equilibrium is. यहाँ पर कैसा है, स्टेबल है। जैसे मान लीजिए सपोज दैट, जैसे ये आपका इलेक्ट्रिक फील्ड है, जैसे मान लीजिए ये आपका इलेक्ट्रिक फील्ड है, ये भी आपका इलेक्ट्रिक फील्ड है, ठीक है, इस तरह से ये इलेक्ट्रिक फील्ड है। अब जैसे मान लीजिए यहाँ पर भी चार्ज है और यहाँ पर भी चार्ज है, ठीक है, तो यहाँ पर चार्ज जैसे आपका माइनस क्यू है और यहाँ पर जो चार्ज है वो आपका प्लस क्यू है। तो ये जो लाइन शो कर रही है, इलेक्ट्रिक फील्ड शो कर रही है, तो यहाँ पर दोनों चार्ज कैसे हैं, सेम डायरेक्शन में है, यानी एक फॉर स्टेबल इक्विलिब्रियम पोजीशन पर हैं। तो जैसे हमने यहाँ पर टाउ लिया तो टाउ क्या हो गया, पी ई साइन थीटा, यानी थीटा जो है हमें जीरो डिग्री मिला, थीटा जीरो हो गया। जब थीटा जीरो हो गया तो P E sine zero, sine zero क्या होता है, जीरो होता है, तो यहाँ से टाउ हमें क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर फाइव है। क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या है, the electric field at a point due to an electric dipole on an axis inclined at an angle theta less than 90 to the dipole axis is perpendicular to the dipole axis if the angle theta is, if the thing theta, if the angle theta is। तो यहाँ पर ऑप्शन आपको दिए गए हैं कि tan इनवर्स क्या दिया गया है, tan inverse two, tan inverse one by two, tan inverse root two, tan inverse one upon root two. तो यहाँ पर एक कंडीशंस, एक कंडीशंस आती हैं कि जैसे यहाँ पर आपने एक फार्मूला पढ़ा होगा इस तरह का कि tan alpha is equal to one by two, one by two tan theta, ठीक है। तो ये आपने फार्मूला पढ़ा है। तो यहाँ पर क्या है कि थीटा लेस देन, तो यहाँ से आपका जो फार्मूला है tan theta is equal to क्या हो जाता है आपका टू टेन अल्फा, तो यहाँ से अल्फा क्या है, 90 से कम है, tan theta is equal to 2, ठीक है, यहाँ पर क्या हो जाएगा टेन नाइन्टी माइनस थीटा, ठीक है, क्या हुआ 90 माइनस थीटा। जब 90 माइनस थीटा हुआ तब यहाँ से क्या हो गया कि tan square is equal to 2, तो फिर क्या हुआ tan theta is equal to under root two, तो यहाँ से थीटा इज इक्वल टू क्या आ गया tan, theta is equal to tan inverse root two, यानी आंसर यहाँ पर सी इज राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन ये है the electric field and potential of an electric dipole vary with distance small r. यहाँ पर कह रहा है कि जिसे इलेक्ट्रिक फील्ड भी है और पोटेंशियल है, तो इलेक्ट्रिक डायपोल वहाँ पर जो वेरी होता है डिस्टेंस, यानी डायपोल है तो वहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड और पोटेंशियल में क्या रेशियो रहता है डिस्टेंस का। अगर इलेक्ट्रिक फील्ड है तो वहाँ पर रेशियो क्या रहता है कि E is equal to proportional, E is equal to proportional one upon R cube रहता है इलेक्ट्रिक डायपोल में। अगर पोटेंशियल है तो B proportional one upon R square होता है। तो यहाँ पर आपका जो आंसर जो राइट होगा यानी इलेक्ट्रिक, यानी यहाँ पर आंसर जो होगा आपका डी इज राइट होगा, क्योंकि यहाँ पर जो फार्मूला होता है E is equal to one upon four pi, ठीक, epsilon naught two P upon R cube पढ़ते हैं। अगर हम बात करते हैं पोटेंशियल की, तो पोटेंशियल का फार्मूला क्या होता है one upon four pi epsilon naught, ठीक है, यहाँ पर क्या होता है पी अपान आर स्क्वायर, ये फार्मूला होता है। V is equal to one upon four pi epsilon naught P upon R square, ठीक है। एक अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 7 की बात होती है। क्वेश्चन नंबर 7 यहाँ पर ये कह रहा है कि an electric field of moment P is placed in a uniform electric field E, then first part ये कह रहा है कि the torque on the dipole is P cross E. Second part है the potential energy of the system is P dot E. फिर कह रहा है कि the resultant force on dipole is 0। तो यहाँ पर कह रहा है करेक्ट कौन होगा, यहाँ पर करेक्ट आपका जो ऑप्शन है, यहाँ पर ये जो आपका फर्स्ट ऑप्शन है ये करेक्ट है टॉर्क ऑन द डाइपोल, यानी यहाँ से आपका जो आंसर होगा सी पार्ट आंसर होगा। ठीक है, अब हम लोग जो है नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर एट। क्वेश्चन नंबर एट में क्या कह रहा है, question number eight, question number eight की हम लोग बात चर्चा करते हैं। क्वेश्चन नंबर एट में कहा गया है कि the electric dipole moment of electron and proton, ठीक, उनके बीच की डिस्टेंस जो दी गई है फोर पॉइंट थ्री, जैसे यहाँ पर डिस्टेंस है फोर पॉइंट थ्री, ये आपका है टू एल, ठीक है, और हमें क्या निकालना है, electric dipole P is equal to Q into two L. और आपको मालूम है कि अगर इलेक्ट्रॉन हो चाहे प्रोटॉन हो, दोनों का चार्ज क्या होता है कि one point six into ten power minus nineteen क्या हो जाएगा फोर पॉइंट थ्री से जब आप मल्टीपल करोगे, ठीक है, यहाँ पर हमने P is equal to Q into two L लगाया तो P is equal to क्या हो गया one point six into ten power minus nineteen और यहाँ पर क्या हो गया इंटू फोर पॉइंट थ्री। ठीक है, अब यहाँ से हम लोग मल्टीपल कर लेंगे, जो मल्टीपल कर, कर लेंगे तो यहाँ से हमें आंसर कौन सा मिलेगा, एट का। तो यहाँ पर जो हमारा आंसर आएगा वो हमारा आंसर आएगा A, six point eight eight into ten power minus twenty eight coulomb metre, ये हमारा आंसर हो गया। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा नाइन है। यहाँ पर नाइन नंबर क्वेश्चन क्या है कि let E A be the electric field due to a dipole in its axial plane distance L and let E Q be the field in the equatorial plane distance L dash, then the relation between E A and E Q will be. तो यहाँ पर फोर ऑप्शंस दिए गए हैं आपको। कह रहा है कि E is equal to मतलब ई ए मतलब एक्सियल पर है, अगर इक्वेटोरियल पे है तो उसको हमने ई क्यू लिया। तो यहाँ पर चार ऑप्शंस दिए गए हैं। तो E A is equal to four E Q कह रहा है। अब कह रहा है कि E Q is equal to two E A, C part है E is equal to two E Q और जो डी पार्ट है कि E Q is equal to three E A. तो यहाँ पर जो हमारा आंसर होगा, आंसर कौन सा राइट होगा वो हम कैसे निकालेंगे ये हम आपको बता रहे हैं। जैसे यहाँ पर हम लोग फार्मूला पढ़ते हैं, एक इक्वेटोरियल का भी पढ़ते हैं और एक पढ़ते हैं एक्सियल का। तो यहाँ पर हम लोग बात करते हैं एक्सियल की। किसकी बात करते हैं? एक्सियल की। जब हम एक्सियल की बात करते हैं तो यहाँ पर हमने एक्सियल के लिए ई ए लिखा, तो इज इक्वल टू, ठीक है, तो one upon four pi epsilon naught two P, two P upon यहाँ पर क्या है एल, ठीक है, तो हम यहाँ पर क्या ले लेंगे, एल ले लिया, एल क्यूब हो गया। अब यहाँ पर हम बात करते हैं ई क्यू की। जब यहाँ पर इक्वेटोरियल होता है तो इक्वेटोरियल में क्या होता है कि one upon four pi epsilon naught हो गया। फिर यहाँ पर पी अपान क्या होगा, आर क्यूब। अब देखिए यहाँ पर क्या है कि जो ई क्यू है, ठीक है, जो ई क्यू ने इक्वेटोरियल पे है तो यहाँ पर टू नहीं होता है और सेम रहता है, यहाँ पर पी अपान आर क्यूब होता है। तो यहाँ पर जो हमारा आंसर जो राइट होगा, अब जैसे यहाँ पर है जो ई क्यू है, अब यहाँ पर इतना कॉमन है ये, तो यहाँ पर ये जो कॉमन है तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, ई क्यू रखेंगे। तो यहाँ से E A is equal to two E Q. तो यहाँ से हमें आंसर क्या मिला कि E A is equal to two E Q, यानी यहाँ से जो हमारा आंसर जो राइट होगा वो हमारा C answer is right, E A is equal to two E Q. Okay, अब हम बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नेक्स्ट है टेन नंबर। टेन नंबर में ये क्वेश्चन कह रहा है कि the direction of electric field intensity E at a point on the equatorial line of an electric dipole of dipole moment P is. यानी यहाँ पर ये कह रहा है कि जो डायरेक्शन यानी दिशा दी गई है इलेक्ट्रिक फील्ड की एंड इक्वेटोरियल लाइन, किस पे, इक्वेटोरियल लाइन। जब इक्वेटोरियल लाइन पर डायरेक्शन दी गई है, फिर आपसे यहाँ पर ये कहा जा रहा है कि along the equatorial line towards the dipole, फिर कह रहा है कि along the equatorial line away from the dipole, फिर कह रहा है कि perpendicular to the equatorial line and the opposite to P. D part है कि perpendicular to the equatorial line and parallel to P. E part कह रहा है कि along the axial line is the direction of P. तो इसमें से कौन सा ऑप्शन आपका राइट होगा, तो कौन सा ऑप्शन आपका राइट होगा, ये यहाँ पर बात हो रही है। तो यहाँ पर कौन सा पॉइंट राइट होगा क्वेश्चन। तो यहाँ पर क्वेश्चन कौन सा राइट है, आपको आंसर देना है, तो आंसर कैसे देंगे। देखिए यहाँ पर कि जैसा मान लीजिए हमने ये डायपोल लिए, एक पे चार्ज हमारा Q हो गया और एक पे चार्ज हमारा प्लस Q है। तो यहाँ पर हमने एक परपेंडिकुलर जैसे इस तरह से ड्रा किया, तो यहाँ पर इस तरह से ये हमारा चार्ज Q है। तो यहाँ पर ये डिस्टेंस जो है यहाँ से यहाँ तक की R है। तो यहाँ पर जो इस पॉजिटिव चार्ज के कारण जो डायरेक्शन थी वो ये थी, जो माइनस चार्ज है उसके कारण डायरेक्शन ये है। अब यहाँ पर जो डायरेक्शन होगी वो रिजल्टेंट यानी ई की डायरेक्शन ये होगी। तो यहाँ पर जो डायरेक्शन है वो कैसी है कि perpendicular to the equatorial line and opposite to P, यानी यहाँ पर कैसा है, जो डायरेक्शन है इलेक्ट्रिक फील्ड की, टोटल इलेक्ट्रिक फील्ड की, वो क्या है, ई है। यानी जो यहाँ पर P की डायरेक्शन ये है और E की डायरेक्शन ये है। तो ये कैसी है, इक्वेटोरियल लाइन की कैसे हैं, परपेंडिकुलर हैं, और ये E और P एक दूसरे कैसे, कैसे हैं, परपेंडिकुलर हैं। तो यहाँ पर आंसर इज राइट है, perpendicular to the equatorial line and the opposite to P, यानी option C is right. Okay, next question है, 11 क्वेश्चन है। 11 क्वेश्चन नंबर में क्या है, कह रहा है कि an electric dipole of moment P is lying along a uniform electric field E, the work done in rotating the dipole by 90। अब यहाँ से आपसे ये कह रहा है कि इलेक्ट्रिक डायपोल है जिसका डायपोल मोमेंट P है, lying along a uniform electric field E, और वहाँ पर वेरी करेगा कैसे, वहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड जो E है उसमें वेरी करेगा। फिर कह रहा है कि, कि work done in rotating dipole 90 degree, तो वहाँ पर हमें क्या करना है कि रोटेट कराना है कि 90 एंगल को रोटेट कराना है। तो वहाँ पर जब 90 एंगल रोटेट कराएँगे तो वहाँ पर वर्क डन कितना होगा, यानी यहाँ पर जो हमारा, अ, वर्क डन का जो फार्मूला होता है, फार्मूला क्या है बेटा वर्क डन का, तो वर्क डन का जो फार्मूला है, उम, उसको आप लिखेंगे हम W is equal to P E cos, यहाँ से हम ब्रैकेट लगाएँगे, theta one minus cos theta two. अब यहाँ पर थीटा वन क्या है, वो आपका 0 डिग्री है, और रोटेट कितना कर रहा है तो थीटा टू, थीटा टू आपका 90 हो गया। तो यहाँ पर ये वैल्यू हम पुट करेंगे। जब ये हम वैल्यू यहाँ पर पुट करेंगे, जैसे हमें लिखेंगे W is equal to, W is equal to क्या हो गया कि P E, अब कॉस जीरो हो गया, माइनस कॉस 90 हो गया, जो कॉस 90 है ये, ये टर्म आपका कॉस 90 वाला जीरो हो जाएगा, ये कॉस जीरो ये आपका वन होता है। तो यहाँ से हमें W जो मिलेगा पी ई, यानी W क्या मिलेगा, पी ई मिलेगा। तो यहाँ पर जो हमारा आंसर ये है डी वाला, यही आंसर हमारा राइट हो जाएगा, यानी क्या हो गया W is equal to P E. आप सभी लोगों को यूट्यूब यूट्यूब चैनल की तरफ से शुभकामनाएं, और चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने मित्रों को शेयर करें। और यही आपसे हम उम्मीद करते हैं, इसी तरीके से आपके मैं जो है यूट्यूब चैनल पर इसी तरीके से वीडियो प्रैक्टिस से डालते रहेंगे, आपकी प्रैक्टिस कराते रहेंगे और इन क्वेश्चनों को आप प्रैक्टिस करेंगे। पेपर पे पेपर ऑफ पेन लेके बैठे हैं आप, यानी पेज, वाइट पेज और पेन, उस पर प्रैक्टिस ज़रूर करें। क्वेश्चन बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं, अगर आप इनकी प्रैक्टिस करोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, अन्यथा ज़्यादा बेनिफिट नहीं होगा। Physics है, Physics रटने से नहीं, प्रैक्टिकल चीज़ें होती हैं, आप प्रैक्टिस करोगे तभी Physics में आप ज्ञानवान बनोगे, अन्यथा नहीं। ये रट्टू तोता वाला काम नहीं है, यहाँ पर आप समझें, उसके साथ कार्य करें। अब मैं अपनी बात को समाप्त करता हूँ। आपसे पुनः कहता हूँ, चैनल को लाइक करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट दें और उसी के अनुसार हम आपकी वीडियो बनाते रहेंगे।